दोस्तों, आज के इस video में हम सीखेंगे कि ration card me se आप किसी सदस्यों का नाम आप कैसे ऑनलाइन हटा सकते हैं, या ऐसे भी हो सकता है बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके ration card में जिन सदस्यों का नाम दिए गए हैं उनका नाम गलत है या कोई भी डिटेल उनका गलत है, आप चाहते हैं कि उनका डिटेल को ऑनलाइन ही करेक्शन करना, तो वो कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे, जिससे आपको कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगी। और ये जो भी काम है, जैसे ration card में आप नए सदस्यों का नाम जोड़ना हुआ, सदस्यों का नाम हटाना हुआ, सदस्यों का नाम में कुछ भी सुधार करना हुआ, तो तमाम काम में आप ऑनलाइन कर सकते हैं। नए ration card भी आप ऑनलाइन बना सकते हैं। ये जो video होगी प्रॉपर बिहार के लिए बनाई जा रही है और इन पर हमने कई सारे video बनाए हैं। जैसा अगर आपको नया बनाना है तो कैसे बनाएंगे, ऐड करना है तो कैसे करना है, डाउनलोड कैसे करना है, अगर देखना चाहते हो वो तमाम video तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जिसमें जाकर तमाम video को देखिएगा। ये video प्रॉपर होने वाला है कि नाम कैसे हटाना है और नाम को कैसे आप सुधार कर सकते हैं, करेक्शन कैसे कर सकते हैं। तो आइए पूरी जानकारी अपने स्क्रीन पर चलकर बताते हैं कि कैसे ये सभी काम आप ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेंगे, उसे कैसे आपको अपलोड करना है, उसकी भी जानकारी इस video में स्टेप बाय स्टेप आपको बताने जा रहे हैं। मैं उम्मीद करूंगा ये video आपको काफ़ी पसंद आएगा। पसंद आएगा तो प्लीज़ इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट करिएगा video अगर आपको हेल्पफुल लगे तो। और आप चाहते हैं कि इस प्रकार की लगातार अपडेट मैं आप तक अपडेट करूं तो आप हमारे साथ जरूर जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक शेयर करिए। और आप सभी के लिए हमने Whatsapp Channel बनाया है, जहां जरूर जुड़िए। बहुत सारी अपडेट होती है जिस पर video नहीं आ पाती है, उसकी जानकारी हमारे Whatsapp Channel पर आपको मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या Whatsapp Channel पर सर्च करेंगे Online Update STM आपको मिल जाएगा, वहां जाकर आप फॉलो कर लीजिएगा। फिलहाल स्क्रीन पर चलकर पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको दिखाते हैं।
Ration card me se naam hatane के लिए या ration card में अपना नाम को सुधारने के लिए, करेक्शन करने के लिए आपको सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है उसे ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है Online Update STM। आपके सामने ये first website online update S T M dot in का मिलेगा, इसको ओपन करना है और यहीं पर आएंगे, एक ऑप्शन मिलेगा Bihar Ration card 2024 online apply, यहाँ पर क्लिक करें, जिस पर आपको क्लिक करना है। पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी ration card को लेकर। आप अपने स्तर से पूरी जानकारी अच्छे से पढ़ लेंगे। नीचे जब आप आएंगे इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में एक लिंक आपको दिए गए हैं online correction on ration card, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपको इस Website पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहला काम करना होगा, लॉगिन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा। अब लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो आपको मेरी पहचान के पोर्टल पर रिडायरेक्ट करेगा। देखिए, अब ration card में किन्हीं का भी अगर नाम हटाना है या करेक्शन करना है तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन आपको करना जरूरी है। रजिस्ट्रेशन उनके नाम से करना है जिनके नाम से ration card बना हुआ है, या उस ration card में सबसे जो वरिष्ठ लोग होंगे या तो वो महिला हो सकती है या पुरुष हो सकती है, तो महिला के नाम से ही जनरली राशन कार्ड होते हैं, तो उन महिला के नाम से ही रजिस्ट्रेशन आप करिएगा। यहाँ पर नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा न्यू यूजर साइन अप का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब कोई भी एक मोबाइल नंबर आपको फिल करना है जो आपके पास अवेलेबल हो। एक ऑप्शन मिलेगा जनरेट ओटीपी, जिस पर क्लिक करेगा ओटीपी आएगा, उससे वेरीफाई कर लीजिएगा। बाकी उनका जो भी फर्स्ट नेम होगा, जो राशन कार्ड में वरिष्ठ महिला है उनका नाम डालेंगे, उनका लास्ट नेम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ जो होगा, यहाँ पर कैलेंडर आपको मिल जाता है। सबसे पहले जो भी उनका साल होगा आप यहाँ से साल को चयन कर लीजिएगा, जो महीना होगा और जो डेट होगा उससे आप इस अनुसार चयन करेंगे। उनका जेंडर बताएंगे, मेल है या फीमेल है। बाकी एक आईडी आपको बनाना होगा। यहाँ पर देखिए एट the rate Jan Parichay dot G O V dot in, ये लास्ट का डोमेन है। इससे पहले कुछ लिखना होगा, जैसे आप ईमेल आईडी अपना बनाते हैं जो भी होता है at the rate Gmail dot com, तो आप उस प्रकार का कुछ भी बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमको बनाना है, यहाँ पर ए बी सी हमने बनाया, कुछ भी यहाँ पर ऐड कर दिया, तो इस प्रकार का आप यूजर नेम बना सकते हैं। अगर मान लीजिए इस प्रकार रेड आता है, इसका मतलब इस नाम से यूजर नेम आप नहीं बना सकते, ऑलरेडी बना हुआ है, तो इस अनुसार आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर पासवर्ड बनाना है, ध्यान रखिएगा उसमें एबीसीडी का बड़ा अक्षर, छोटा अक्षर, कोई भी सिंबल, कोई भी अंक आपको उपयोग करना है जब भी, भी आप पासवर्ड बनाते हैं तो उसी पासवर्ड को दोबारा डालेंगे। इस चेक बॉक्स पे टिक करना है, I agree करना है। एक ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर का, जिस पर क्लिक करेंगे आपका अकाउंट यहाँ से बन जाता है। अकाउंट बन जाने के बाद पुनः आपको इनके पोर्टल पर आकर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर इस चेकबॉक्स पर डालकर साइन इन कर सकते हैं, या जो नंबर अभी आपने दिया है उस नंबर को डालेंगे, इस चेक बॉक्स पर दोनों पर टिक करेंगे, नंबर पर ओटीपी आएगा, उसके मदद से आप साइन इन कर लेंगे। उसके बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा बिहार स्टेट सर्विस, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब बिहार स्टेट का जितने भी सर्विस होंगे सबका यहाँ पर नाम मिलता है। नीचे जब आप आएंगे एक ऑप्शन मिलेगा Bihar ration card online production का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस नाउ का, जिस पर क्लिक करना है। पुनः इस Website पर आपको रिडायरेक्ट करेगा। एक ऑप्शन यहाँ पर लॉगिन का मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना नाम देखने को मिलेगा। राशन कार्ड पे जो भी आपका नाम होगा हिंदी में, वो नाम आप यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। बाकी आधार नंबर फिल करना है। आपका जो स्टेट होगा देखने को मिलेगा, जो भी आपका जिला होगा जिला आप यहाँ से चयन कर लीजिएगा। बाकी जो भी आपका पिन कोड होगा उससे आपको फिल करना है। ईमेल आईडी को फिल करना है। एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर देखिए कैप्चा कोड का, जिससे फिल करना है। एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा, जिस पर क्लिक करना है। सबमिट करते ही आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जहां पर कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। एक ऑप्शन यहां पर देखिए अप्लाई का मिलता है, जिसमें एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई फॉर करेक्शन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, अब आपको बोला गया है कि आप अपना राशन कार्ड नंबर फिल करें, तो राशन कार्ड नंबर आपको फिल करना है जिस राशन कार्ड से आप नाम हटाना चाहते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा सर्च का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपके सामने डिटेल खुलेगा। अगर आपने जो राशन कार्ड डाला है उस राशन कार्ड से उस व्यक्ति का अगर नाम फैच नहीं होगा तो फिर आपका डिटेल शो नहीं करेगा। इसलिए राशन कार्ड के जो वरिष्ठ लोग होंगे या राशन कार्ड में जिन भी लोगों का नाम होगा उन नाम में से किसी भी व्यक्ति के नाम से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और राशन कार्ड नंबर डालेंगे, उससे अगर उनका डिटेल मैच होता है तभी इस प्रकार की डिटेल आपको खुलेगी। इन बातों को खास रूप से ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर बोला गया है कि कार्डधारी का आ, मतलब परिवार की वरिष्ठ महिला से है, तो यहाँ पर जो राशन कार्ड में वरिष्ठ महिला है उनका डिटेल आपको यहाँ पर फिल करना है। इसकी जानकारी नीचे आपको बता दी गई है। जब आप नीचे आएंगे तो जो इस राशन कार्ड में वरिष्ठ महिला होगी उनका यहाँ पर देखेंगे संबंध सेल्फ मिलेगा, उन्हीं का डिटेल आप वहां पर बताएंगे। जैसे उनका नाम क्या है आपको इंग्लिश में लिखना है, हिंदी में उनका नाम बताना है। उनका यहाँ पर देखिए पिता का नाम इंग्लिश में बोला गया है, पति का नाम आपको नहीं डालना है, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, फिर राशन कार्ड में से नाम नहीं कटेगा। तो इसलिए उनका पिता का जो नाम होगा वो आपको इंग्लिश में बताना है, यहाँ पर हिंदी में उनके पिता का नाम बताना है, उनका लिंग क्या है वो आप यहाँ से बताएंगे। अब यहाँ पर देखिए कार्डधारी से संबंध बताना है, अगर उनके ही नाम से राशन कार्ड है तो स्वयं आप यहाँ पर चुने, या अन्य किसी के नाम से है और वरिष्ठ वो है तो आप इनमें से उनका संबंध भी बता सकते हैं। बाकी जाति आपको बताना है कि किस जाति से वो बिलोंग करती है। अब यहाँ पर देखिए जैसे ही आप जाति चुनते हैं तो जाति प्रमाण पत्र संख्या भी मांगा जाता है, तो जाति प्रमाण पत्र संख्या डाल दीजिएगा। अब आय का स्रोत आपको बतानी है कि आपका इनकम जो है किस माध्यम से होता है वो बताएंगे। अगर कृषि से होता है या आप कुछ करते हैं वो आप बता सकते हैं किस माध्यम से आपकी इनकम होती है। बाकी यहाँ पर देखेंगे कार्डधारी का मासिक आय पूछा गया है, मतलब आपका इनकम सर्टिफिकेट जो भी बना होगा, मान लीजिए अगर आपका इनकम सर्टिफिकेट सत्तर हजार का तो उसमें बारह से भाग दीजिएगा तो महीना का आपका निकल जाएगा कि कितना इनकम हो रहा है। बाकी जो भी कार्डधारी होंगे उनका आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, उनका आय प्रमाण पत्र संख्या बताएंगे। अब वो परिवर्तन का कारण बताना है, जिसमें देखिए कई सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। अब यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आप राशन कार्ड में से नाम हटाना चाहते हैं, उन व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है तो आप यहाँ पर मृत्यु को चुनेंगे, या ये कारण नहीं होगा अन्य कारणों से उनका नाम हटाना चाहते हैं तो आप अन्य को भी चुन सकते हैं और अपना जो कारण है स्पष्ट रूप से बता सकते हैं कि क्या कारण है आप उनका नाम हटाना चाहते हैं। अब कार्डधारी का जो बैंक का नाम होगा आपको बताना है कि उनका खाता किस बैंक में है। अब यहाँ से उनका जो भी शाखा होगा शाखा का नाम मिलेगा, उससे आपको चयन करना है। उनका I F C code यहाँ पर मिल जाएगा, उससे आप चयन करेंगे। अब उनका जो भी बैंक खाता होगा उससे आपको फिल करना है और इनका जो भी पूरा एड्रेस होगा उनका पूरा एड्रेस बताएंगे, जिसमें village, post office, police station ये सब मेंशन करना है और एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है।
अब जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे जितने भी लोग आपके राशन कार्ड में जुड़े होंगे सबका नाम देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, एक एडिट का है और एक डिलीट का है। अगर आप चाहते हैं उन व्यक्ति का नाम डिलीट करना तो आप डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे मान लीजिए किसी का हम नाम पहले डिलीट करना आपको बताते हैं, फिर आपको एडिट करना भी बताएंगे। अब मान लीजिए किसी का नाम जोड़ना भी है तो आप यहीं से जोड़ सकते हैं। नीचे में देखिए एक ऑप्शन मिलता है ऐड मेंबर का, जिस पर क्लिक करेंगे। क्योंकि ये वीडियो प्रॉपर हम बना रहे हैं जिसमें नाम हटाना और एडिट करना, सुधार करना बता रहे हैं, तो इसलिए हम ऐड करने के बारे में इस वीडियो में नहीं बताएंगे। अब अगर आपको किसी का नाम जोड़ना है तो इस पे डिटेल वीडियो हमने बनाया है, अगर उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो कुछ करना है नहीं, आप नीचे चैनल का जो लोगो मिलता है उस पर क्लिक करिए। अब कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। एक ऑप्शन यहाँ पर देखिए प्ले लिस्ट का मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब प्ले लिस्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक देखिए प्ले लिस्ट बनाई गई है Bihar Ration card 2024 all video. यहाँ पर आपको व्यू ऑल प्लेलिस्ट पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राशन कार्ड बनाने के बारे में बताया है। इसमें हमने बताया कि ऑनलाइन नाम आप कैसे जोड़ सकते हैं, इस वीडियो को देखकर आप सीख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि राशन कार्ड में से आप नाम हटाएंगे कैसे और सुधार कैसे करेंगे। तो डिलीट करना है तो आप सिंपली डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार देखिए अब यहाँ पर इंडो बन गया है। इंडो का मतलब ये है कि अगर आपको गलती से डिलीट हुआ है, आप इंडो पर जब क्लिक करेंगे वो ऑटोमेटिक उनका नाम पुनः आ जाएगा। तो हमको परमानेंट इसको हटाना ही है, हम यहाँ से डिलीट करेंगे। उसके बाद कुछ करना नहीं है, आपको नीचे आना है। यहाँ से क्या करना है, submit and go to inductor verification वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। वही मान लीजिए अगर आपको कोई भी सुधार करना है राशन कार्ड में तो उसके लिए क्या करना है, आपको एडिट का ऑप्शन मिलता है। जिनका भी नाम गलत है, कोई भी डिटेल गलत लगता है तो आप एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब उनका डिटेल खुल जाएगा। अब उनका मान लीजिए नाम में गलत है तो नाम उनको आप यहाँ से सुधार सकते हैं, हिंदी में सुधार सकते हैं, उनका पिता पति का जो, जो नाम है उसे आप सुधार सकते हैं, उनका डेट ऑफ बर्थ जो भी होगा उससे सुधार सकते हैं, उनका उम्र क्या है, वो विवाहित है अविवाहित है वो बताएंगे, संबंध क्या है, आधार नंबर क्या है, उनका मोबाइल नंबर क्या है, वो क्या करते हैं वो बताएंगे, उनका आय का स्रोत बताएंगे, मासिक आय बताएंगे, अगर वो दिव्यांग है तो आप इस नो में बताएंगे। और यहाँ से क्या कर सकते हैं, अपडेट कर दीजिएगा तो उनकी डिटेल यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा submit and go to inductor verification का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इसका प्रीव्यू सेक्शन आएगा। एक बार अपने स्तर से पूरी जानकारी को अच्छे से मिलान करें ताकि आपको कोई भी जानकारी ऐसा ना हो कि आप जो कुछ सुधार किए हैं या किसी का डिलीट किए हैं तो ऐसा ना हो कि वो डिलीट नहीं हुआ या सुधार नहीं हुआ, वो देख लीजिएगा। अब यहाँ पर कुछ जानकारी आपको पूछी गई है जिसमें हाँ ना में आपको टिक लगाना है। जैसे यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आपको राशन कार्ड में कुछ भी करना है, यहाँ पर आपको नो ही करना है। यहाँ पर आपके पास तीन पहिया चार पहिया वाहन नहीं होनी चाहिए, आपके पास वॉशिंग मशीन, आपकी इनकम दस हज़ार से अधिक जो है महीना का नहीं होनी चाहिए, ये सब जानकारी है, आप नो करिएगा। एक ऑप्शन मिलेगा submit and go for document upload, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड में सबसे पहले आपको जो है अपना फैमिली का जो ग्रुपिंग फोटो होगा, जितने लोगों का राशन कार्ड में नाम होगा उनका एक ग्रुप में फोटो आपको क्लिक करना है और उससे 100 केबी में यहाँ पर आपको अपलोड करना है। फिर जो वरिष्ठ होंगे जिनके नाम से राशन कार्ड होगा उनका यहाँ पर सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। और यहाँ पर देखिए आपको डॉक्यूमेंट बोला गया है अपलोड करने के लिए। इसमें क्या होगा कि आपको सभी लोगों का भी डॉक्यूमेंट देना होगा, जिसमें सबसे पहले समझ लीजिए जिनके नाम से राशन कार्ड है उनका जो आधार कार्ड होगा उनका जीरोक्स कराकर आगे पीछे का उनका साइन आपको करवाना है। उनका पासबुक जो होगा उसका जीरोक्स कराकर उनका भी नीचे में साइन करवा देना है। उसके अलावे उनका जो भी निवास प्रमाण पत्र होगा उससे आपको लगाना है। इसके अलावे उनके परिवार में जितने लोगों का राशन कार्ड में नाम है सबका आधार कार्ड लगाना है और उन आधार कार्ड पर जिनका भी लगा रहे हैं उनका सिग्नेचर आप नीचे करवा दीजिएगा। इन बातों को ध्यान रखिएगा, अगर वो दिव्यांग होंगे तो दिव्यांग सर्टिफिकेट भी आपको लगाना है। तो ये जो डॉक्यूमेंट हमने बताया इन सभी डॉक्यूमेंट को आपको एक पीडीएफ बनाना होगा। अब पीडीएफ नहीं बनाना आता है तो समझ लीजिए, जैसे आप फोटोकॉपी कराकर साइन कराने के बाद क्या करिएगा, मोबाइल में ही फोटो खींच लीजिएगा, लैपटॉप है तो उससे स्कैन कर लीजिएगा। आपको गूगल में लिखना है कन्वर्ट जेपीजी टू पीडीएफ। आपके सामने ये Website खुलेगा, इसको ओपन करना है और यहाँ से सेलेक्ट जेपीजी इमेज को चुनना है। अब जो भी इमेज आपके पास होगा, जैसा सपोज करिए मेरा ये 4-5 डॉक्यूमेंट है, इन सबको इस प्रकार आप सेलेक्ट करिएगा, ओपन वाले विकल्प पर क्लिक करना है और कन्वर्ट टू पीडीएफ वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, ये डॉक्यूमेंट आपका पीडीएफ बन चुका है। यहाँ से इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद उससे आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जो कि यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं। अब इनकम सर्टिफिकेट का अलग कॉलम है, तो इनकम सर्टिफिकेट आपको उस वाले पीडीएफ में नहीं अटैच करना है, इसको अलग से इनकम सर्टिफिकेट को यहाँ लगाइएगा। अपना जाति प्रमाण पत्र को आपको यहाँ पर अटैच करना है। नीचे आना है, घोषणा आपको देनी है, इस चेकबॉक्स पर टिक करना है, एक ऑप्शन मिलेगा upload document and final submission का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है सफलतापूर्वक सबमिट होता है, एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। आप चाहे तो इसे डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करना है। और भविष्य में इसका आवेदन की स्थिति अगर आपको देखना है तो एक ऑप्शन यहीं पर अप्लाई वाले में मिलता है, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, जिस पर क्लिक कर कर आप अपना एप्लीकेशन का स्टेटस देख सकते हैं कि आपके राशन कार्ड में करेक्शन हुआ है या उनका जिनका भी अगर आपने नाम हटाने के लिए रिक्वेस्ट डाला, नाम हटा है या नहीं हटा है।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको स्टेप बाय स्टेप तमाम प्रोसेस को बताया कि कैसे राशन कार्ड में किसी सदस्यों का नाम आप कैसे हटा सकते हैं, किसी का कुछ नाम गलत है या अन्य जो भी जानकारी गलत है उससे आप कैसे सुधार कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करनी है, इसका स्टेटस आप कैसे देख सकते हैं, तमाम जानकारी के बारे में हमने आपको बताया। उम्मीद करता हूं पूरी जानकारी आपको मिली होगी। कहीं भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कई सारे video बनाया, जैसे नाम कैसे ऐड करना है, नया राशन कार्ड कैसे बनाना, तो नया राशन कार्ड वाला video यहाँ मिलेगा।
और अगर आप इसमें नाम ऐड करना चाहते हो, video यहाँ मिलेगा जिससे देखकर आप नाम ऐड कर सकते हैं। धन्यवाद इस video को देखने के लिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा।